हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मार्केट लीडर जिसे हम HDFC bank के नाम से जानते हैं, उसने अपने क्वार्टर सेकंड के नंबर पेश कर दिए हैं। अब उसने क्वार्टर सेकंड के नंबर किस प्रकार से पेश किए हैं ये हम देखने वाले हैं। क्या प्रोविज़न बढ़ा है या घटा है, ईपीएस किस प्रकार से देखने को मिल रहा है और नंबर किस प्रकार से शो हो रहा है क्वार्टरली और ईयरली, ये सब हम मेंटेन करके आप लोगों को बताने वाले हैं अच्छी तरीके से, ठीक है। और आप लोगों को तो पता ही है कि निफ्टी फिफ्टी में तीसरे नंबर की पोजीशन है इस कंपनी की, जो सबसे ज़्यादा वेटेज होल्ड करती है, ठीक है। अगर ये थोड़ा सा मोमेंटम कर दे तो बैंकिंग सेक्टर पे प्रेशर आ जाता है, ठीक है, मतलब नीचे का या ऊपर का कर दे तो बैंकिंग सेक्टर भागने लगता है, जिससे मार्केट को भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलता है। तो खैर देखते हैं नंबर किस प्रकार से। और उसी के साथ साथ आप लोगों को मैं बोलना चाहूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप लोगों के लिए जो हमने आज मॉर्निंग में बेहतरीन स्विंग ट्रेड का जो वीडियो है वो अपडेट किया है, उसका लिंक दिया हुआ है। और कल दोस्तों आप लोगों के लिए इवनिंग में इंट्राडे की टिप्स वाला वीडियो अपडेट किया था, उसका भी नीचे लिंक है, ठीक है। जाइए दोनों वीडियो को अच्छी तरीके से देखिए, समझिए, अपना टेक्निकल नॉलेज बढ़ाइए, ठीक है। और Profit guru की क्लास चैनल को सब्सक्राइब करके आइए, क्योंकि वहाँ पर मोमेंटम आपको हर दिन इसी प्रकार से मिलने वाला है। तो चलिए चलते हैं दोस्तों डायरेक्टली ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो HDFC bank 16 अक्टूबर, मतलब दोस्तों दिन सैटरडे का, मार्केट तो बंद है लेकिन बैक साइड में पूरा काम चलता रहता है, ठीक है। और क्वार्टरली सेकंड का सिलसिला तो यहाँ पर चालू हो ही चुका है। डिविडेंड का फंडा और कुछ भी बोनस स्प्लिट या ऐसा कुछ भी फंडा नहीं देखने को हमें मिल रहा है। डायरेक्टली हमें क्वार्टर सेकंड का रिजल्ट देखना है। तो क्वार्टर सेकंड का रिजल्ट यहाँ पर आप देख सकते हो, आप लोगों के सामने ओपन है स्टैंडर्ड होल वाला, ठीक है। और इसमें वैल्यूएशन है लेक में, तो देखिए मुझे रीड करने में अगर थोड़ी सी दिक्कत होगी तो उसको आप समझ लेना, ठीक है। और कुछ अलग ही अंदाज से मैं आप लोगों को बता दूंगा, तो आप लोग उसको थोड़ा समझ के चलेगा, क्योंकि क्योंकि वैल्यूएशन लेक में दोस्तों, और अगर मैंने कभी करोड़ पढ़ दिया तो आप लोगों को थोड़ा सिचुएशन आप लोगों की बदल सकती है, जिसके लिए आप इग्नोर करिएगा। तो यहाँ पर आप देखिए सितंबर 20, ठीक है, ठीक है, एक साल पहले का रिजल्ट, जून 21, अभी मतलब तीन महीने पहले का रिजल्ट, मतलब एक क्वार्टर पहले का, और सितंबर 21 मतलब अभी का परफॉर्मेंस, ठीक है। अब यहाँ पर कंपनी का दोस्तों बहुत सारा इनकम है। इनकम में कौन कौन सा आ जाता है, इंटरेस्ट अर्न, ठीक है, इंटरेस्ट डिस्काउंट और एडवांस बिल, इंटरेस्ट इनकम, ठीक है, interest on balance with RBI of India and other interest bank fund और अदर इनकम, ये सब मिला के अगर देखें तो चार पांच प्रकार की इनकी इनकम होती है, ठीक है। चार पांच प्रकार की इनकम होती है ना इनकी, तो टोटल इनकम बन जाती है। टोटल इनकम को ही हम कंपेयर कर लेते हैं दोस्तों किस प्रकार से देखने को मिल रही है। तो ये है टोटल इनकम, ठीक है। यहाँ पर आप अगर आप देखेंगे तो टोटल इनकम है, देखिए सिचुएशन जो फिगर्स है वो काफ़ी बड़े हैं, तो आप इस प्रकार से भी मान के चल सकते हो कि थर्टी एट मतलब सॉरी दोस्तों ठीक है, तीन सौ सत्तासी, ठीक है, ये सितंबर 2021 का परफॉर्मेंस है। जून 21 की अगर मैं बात करता हूं, जब इसने नंबर शो किए थे दोस्तों तीन सौ सड़सठ, ठीक है, और यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ सितंबर 2020 की, तो यहाँ पर नंबर इसने पेश किए थे तीन सौ साठ। अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों कि देखिए इस क्वार्टर में कितने पेश किए हैं, तीन सौ सत्तासी, ठीक है, और लास्ट ईयर इसने पेश किए थे दोस्तों 360। तो अगर मैं ईयर ऑन ईयर दिखाता हूं आपको तो बहुत ही शानदार रेवेन्यू में, मतलब टोटल इनकम में जंप देखने को मिल रही है। क्वार्टर टू क्वार्टर भी कंपेयर अगर आप करते हो तो जंप देखने को मिल रही है। तो मतलब अगर देखा जाए तो नंबर आप लोगों के लिए बहुत खतरनाक देखने को मिल रहा है। अभी टोटल इनकम की बात हो रही है, नीचे देखने में किस प्रकार से नंबर देखेंगे, ठीक है। मैंने आ, मतलब ये एक राउंड फिगर में लिखे हैं दोस्तों, तो अपन समझने के लिए, क्योंकि नंबर काफ़ी बड़े, अगर मैं इस प्रकार से पढ़ूंगा तीन लाख सत्तासी हज़ार, तो ऐसे काफ़ी मतलब आ, बोलने में दिक्कत होगी, जिसके लिए मैंने इसे नॉर्मली लेके चल रहा हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद एक्सपेंसेज आ जाते हैं, मतलब कंपनी के खर्चे, ठीक है, जिसमें एम्प्लॉय की सैलरी, ठीक है। उसके बाद अगर देखते हैं तो दोस्तों कंपनी का मेंटेनेंस चार्ज और इंटरेस्ट एक्सपेंडर, मतलब बैंक को भी इंटरेस्ट देना पड़ता है। अगर आप एफडी करने जाओगे तो आपको इंटरेस्ट देना, मतलब आपको बैंक इंटरेस्ट देती है, ठीक है, तो ये खर्चे में ही जोड़ता है, ठीक है। तो इस क्वार्टर में अगर देखें तो कंपनी ने कितना खर्चा किया दोस्तों, यहाँ पर मैं लिखते जाता हूँ, आप देखिएगा दो सौ उनतीस का, ठीक है। इस क्वार्टर में जून क्वार्टर में कितना हुआ था, जून क्वार्टर में हुआ था दोस्तों दो सौ सोलह का, ठीक है। और मैं बात करता हूँ दोस्तों सितंबर 2021 की, ये वाले क्वार्टर की, ठीक है, ये वाले क्वार्टर की सितंबर 2020 की, तो वहाँ पर ट्रिपल टू, मतलब अब यहाँ पर देखेंगे तो खर्चा हमें दोस्तों क्वार्टर टू क्वार्टर भी बढ़ते देखने को मिल रहा है और ईयर टू ईयर भी देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली दोस्तों क्यों देखने को मिलेगा खर्चा, क्योंकि कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर रही है, मतलब बढ़ा रही है, तो ग्रोथ होगी तो डेफिनेटली खर्चा तो हमें देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर उसके नीचे आ जाते हैं, उसके नीचे अगर हम देखेंगे यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, operating before sorry operating profit before provision and, मतलब दोस्तों पूरा प्रोविज़न जो है ना वो अभी ऐड नहीं किया गया है, ठीक है। तो ये पूरा नॉर्मली अभी प्रॉफिट है। और उसके बाद अगर हम देखेंगे प्रोविज़न अदर देन टैक्स, ठीक है, मतलब प्रोविज़न यहाँ पर ऐड हो चुका है, प्रोविज़न ऐड हो चुका है, मतलब दोस्तों प्रोविज़न यहाँ पर जोड़ दिया गया है। प्रोविज़न क्या होता है दोस्तों, प्रोविज़न ऐसी चीज़ है जो पूरी तहस नहस कर देती है कंपनी की कंडीशन को। प्रोविज़न ये है कि दोस्तों बैंक है ना इतने पैसे को भूलने को तैयार है। कितने पैसे को मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले मतलब प्रोविज़न ऐड नहीं किया ना, खर्चा पे करने के बाद कंपनी के पास कितना प्रॉफिट बचा है, इस क्वार्टर में बचा है दोस्तों एक सौ का, ठीक है, एक सौ अट्ठावन का यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। जून क्वार्टर में बचा था एक सौ इक्यावन का, ठीक है, और सितंबर 2020 मतलब इस क्वार्टर में बचा था 138 का। मतलब खर्चा पे करने के बाद अगर देखें तो ईयर ऑन ईयर भी जंप है और क्वार्टर टू क्वार्टर भी जंप देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों प्रोविज़न आ जाता है जो मेन सेगमेंट है बैंक का, इससे हमें पता चलती है कि बैंक का कितना पैसा डूबने वाला है, ठीक है। मतलब यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो 50-50 चांस है। क्या 50-50 चांस है? पैसा आया तो ठीक है, नहीं आया तो भी ठीक है, इन्होंने इनको तो शो करना ही पड़ता है, ठीक है। तो आप देखिए प्रोविज़न अब यहाँ पर ऐड होने जा रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। ये लिखा हुआ है प्रोविज़न अदर देन टैक्स, ठीक है, और कंसेशन यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये जो एक लाख अट्ठावन हज़ार है, आप बोल सकते हो एक सौ अट्ठावन में से, ठीक है, कितना हम माइनस कर देंगे दोस्तों, एक अट्ठावन में से हम लगभग माइनस कर देंगे दोस्तों, यहाँ पर है पंद्रह लाख अस्सी हज़ार सात सौ उनतीस। एक बार मैं पूरा डिटेल पढ़ के बता देता हूँ। ये जो फिगर्स है ना, ये है दोस्तों पंद्रह लाख अस्सी हज़ार सात सौ उनतीस, ठीक है, जिसमें से हमको माइनस कितना करना है दोस्तों, तीन लाख बानवे हज़ार चार सौ छाछठ। इतना पैसा, कितना पैसा दोस्तों, तीन लाख, तीन लाख, ठीक है, तीन लाख बानवे हज़ार चार सौ छाछठ रुपये आप बोल सकते हो। इतना बैंक क्या करने को, बोलने को तैयार है। अगर मैं इसको करोड़ में पढ़ूंगा तो ये 300 करोड़ पढ़ने को मिलेंगे, ठीक है, 300 करोड़, ठीक है। इतना पैसा बैंक बोलने को तैयार है कि यहाँ पर आएगा या ना आएगा किसी को नहीं पता, ठीक है। जून क्वार्टर में, जून क्वार्टर में था दोस्तों कितना, चार लाख तिरासी हज़ार, ठीक है, चार लाख तिरासी हज़ार था क्या प्रोविज़न, ठीक है। और अगर मैं बात करता हूँ सितंबर 2020 की, वहाँ पर प्रोविज़न था दोस्तों तीन लाख सत्तर हज़ार, कितना, तीन लाख सत्तर हज़ार। तो अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों ईयर ऑन ईयर, तो ईयर ऑन ईयर तो दोस्तों प्रोविज़न बढ़ते देखने को मिल रहा है, मतलब बैंकिंग condition year on year basis पे गड्ढे पे जाते देखने को मिल रही है, लेकिन क्वार्टर टू क्वार्टर बहुत शानदार तरीके से सुधरते देखने को मिल रहा है। तो हमारे लिए ये वाला प्लस पॉइंट है कि दोस्तों सितंबर क्वार्टर, सितंबर क्वार्टर को अगर जून क्वार्टर से कंपेयर करें तो जो प्रोविज़न है बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर मेंटेन होते देखने को मिल रहा है। देखिए देश की दिग्गज नंबर वन का बैंक है, प्राइवेट सेक्टर की बारे में बात करता हूँ तो इसको प्रोविज़न मेंटेन करके चलना पड़ेगा और दिखाना पड़ता है, ठीक है। यस बैंक ने नहीं दिखाया था, देन उसके बाद जब उसके अंदर ढूंढा टटोली हुई तो दोस्तों कितनी ख़राब कंडीशन निकली यह हमें पता चल गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर प्रोविज़न भी हटा दिया। अब प्रोविज़न हटाने के बाद कंपनी के हाथ में कितना पैसा बचा दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो एक एक आठ, मतलब एक लाख अठारह हज़ार, ठीक है, सॉरी ग्यारह लाख अट्ठासी हज़ार दो सौ तिरसठ रुपये का यहाँ पर क्या बचा है, प्रॉफिट बचा है। कब बचा दोस्तों, प्रोविज़न भी ऐड करने के बाद, मतलब प्रोविज़न को माइनस कर दिया, ठीक है। सितंबर 2021 की बात हो रही है। सितंबर 2020 की अगर मैं बात करता हूं, मतलब इस क्वार्टर की, तो यहां पर कंपनी को बचा था दोस्तों दस लाख ग्यारह हज़ार अट्ठाईस रुपये, मतलब 101 आप मान लीजिए। ये शुरू के तीन नंबर में लिख लेता हूँ। ये बात हो रही है दोस्तों सितंबर 2020 की। जून 2021 की अगर मैं बात करता हूँ, ठीक तीन महीने पहले के क्वार्टर्स की, तो यहाँ पर कंपनी को प्रॉफिट हुआ था दोस्तों, मतलब प्रॉफिट बचा था ए दस लाख तीस हज़ार छः सौ उन्नीस रुपये का। तो दोस्तों प्रोविज़न भी माइनस करने पर अगर मैं बात करता हूँ तो काफ़ी अच्छे नंबर यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं इस क्वार्टर के, आप कंपेयर करके देख सकते हो। अब आ जाता है टैक्स। इजीली बात है, गवर्नमेंट को तो टैक्स देना पड़ता है। टैक्स दे, टैक्स पे करने के बाद यहाँ पर आप देखिए ये टैक्स वाला सेगमेंट है, ठीक है, ये जो हल्का ब्लैक में लिखा हुआ, उसके बाद जो नेट प्रॉफिट है वो अब आप लोगों के सामने आ रहा है। अब ये जो नेट प्रॉफिट है दोस्तों इस क्वार्टर में, ठीक है, सितंबर 2021 में कंपनी को प्रॉफिट हुआ है दोस्तों आठ लाख तिरासी हज़ार, आठ लाख तिरासी हज़ार का प्रॉफिट हुआ। इसको हम पढ़ सकते हैं लगभग आठ हज़ार करोड़। और उसी के साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ जून क्वार्टर्स की, तो जून क्वार्टर में कंपनी को प्रॉफिट हुआ था दोस्तों सात लाख बहत्तर हज़ार का, ठीक है, मतलब सात हज़ार करोड़ हम इसको पढ़ के चल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ सितंबर 2020 की, तो यहाँ पर कंपनी को नेट प्रॉफिट हुआ था दोस्तों कितना, सात हज़ार पाँच सौ इक्यावन, मतलब सात लाख इक्यावन हज़ार का। तो दोस्तों कंपनी के प्रॉफिट में अगर देखें तो ईयर ऑन ईयर कंपनी का कंपेयर करने में बहुत खतरनाक तरीके से जंप देखने को मिल रहा है और क्वार्टर टू क्वार्टर कंपेयर करने में भी एकदम शानदार तरीके से जंप करने को देखने को मिल रहा है। अगर मैं नॉर्मली ईपीएस को भी आपको कंपेयर करवा देता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ये ईपीएस है, ठीक है, ये तेरह रुपये सत्तर पैसे का ईपीएस था सितंबर 2020 में, जून में ये ईपीएस चौदह रुपये का था और अब बढ़ के सोलह रुपये पे आ गया है। इसके कंपैरिजन पे भी आप देख सकते हो दोस्तों कि कितनी शानदार तरीके से प्रॉफिट में जंप होते देखने को मिल रही है। खैर खुशी तो अब हो चुकी है, लेकिन दोस्तों एक दूसरी खुशी भी हमें मेंटेन करना है दोस्तों, एनपीए जो मेन, सबसे मेन सेगमेंट है कंपनी का। तो दोस्तों ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए, ठीक ठीक है, तो ये देखते हैं नॉन परफॉर्मिंग असेट हम इसको बोलते हैं। तो इसको हम परसेंटेज में कंपेयर करते हैं। नंबर्स देखने में थोड़ी दिक्कत होगी क्योंकि सेम वही कंडीशन है, काफ़ी बड़े फिगर्स हैं। तो नंबर में अगर हम देखते हैं दोस्तों ग्रॉस एनपीए, ठीक है, ग्रॉस एनपीए अगर मैं बात करता हूं तो ये रहा ग्रॉस एनपीए। इस क्वार्टर में हमें देखने को मिल रहा है 1.35%, ठीक है, 1.35% ग्रॉस एनपीए, जो इंपॉर्टेंट सेगमेंट रहता है बैंक का, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे जून क्वार्टर में, जून क्वार्टर में था ये 1.47%, ठीक है। सितंबर क्वार्टर में था, सितंबर 2020 में यहाँ पर 1.08%, ठीक है। तो दोस्तों कंडीशन हमें वही देखने को मिल रही है जहां पर हमें प्रोविजन, प्रोविजन हमें क्वार्टर टू क्वार्टर गिरते देखने को मिला था और ईयर टू ईयर बढ़ते देखने को मिला था। तो सेम कंडीशन ग्रॉस एनपीए की भी देखने को मिल रही है, क्वार्टर टू क्वार्टर गिरावट, लेकिन ईयर टू ईयर हमें तेजी देखने को मिल रही है।
तो एक प्रकार से दोस्तों ईयर ऑन ईयर में हमें थोड़ा सा परफॉर्मेंस इसका कम होते देखने को मिल रहा है, तो ये थोड़ी सी हमारे लिए अच्छी बात नहीं, ये रिजल्ट के नंबर को काफ़ी फीका कर रही है। नेट एनपीए की अगर मैं बात करता हूं तो नेट एनपीए यहां पर आप देख सकते हो इस क्वार्टर में 0.40% था, ठीक है। और सितंबर क्वार्टर में दोस्तों आप देखेंगे 0.48% था, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 0.17% यहाँ पर देखने को मिल रहा है सितंबर 2020 में, सितंबर 2021, सितंबर 2020 और जून 2021। तो अगर मैं बात करता हूँ नेट एनपीए की, तो नेट एनपीए भी हमें क्या देखने को मिल रहा है दोस्तों, यहाँ पर क्वार्टर टू क्वार्टर गिरते देखने को मिल रहा है और ईयर ऑन ईयर गिरते देखने को मिल रहा है। अगर मैं बात करता हूँ quarter on quarter, quarter on quarter दोस्तों कंपनी का क्या है परफॉर्मेंस हर जगह से बढ़ते देखने को मिल रहा है, लेकिन ईयर टू ईयर अगर मैं बात करता हूँ तो गिरावट देखने को मिल रही है। यही तो सबसे मेन उद्देश्य रहता है दोस्तों रिजल्ट बताने का। रिजल्ट तो आप लोग भी अच्छे से पढ़ लोगे, लेकिन दोस्तों क्वार्टरली तरीके से अगर कितनी भी गिरावट आ जाए चल जाती है, लेकिन ईयर ऑन ईयर गिरावट नहीं आना चाहिए। तो ईयर ऑन ईयर सब जगह हमें गिरावट देखने को मिल रही है। अब नीचे नीचे एक बार हम सेगमेंट वाइज प्रॉफिट देख लेते हैं क्या देखने को मिल रहा है। खेल पूरी हमको देखने की ज़रूरत नहीं है, खाली हमारे जो आम व्यक्ति से धंधा होता है बैंकों का, जैसे रिटेल बैंकिंग, ठीक है, जो रिटेल बैंकिंग जो सबसे इंपॉर्टेंट लोन बुक होती है इनकी, ठीक है, क्योंकि सबसे बड़ा धंधा हमारे देश में चलता है रिटेल लोगों से, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो जो रिटेल का परफॉर्मेंस है सितंबर 2020 में, ठीक है, वो सॉरी सितंबर 2021 में, तो कितना देखने को मिल रहा है, अट्ठाईस लाख इक्कीस हज़ार चार सौ पाँच। मतलब आप इसको सीधे तौर पे अगर देखें तो दो सौ बयासी आप बोल सकते हो। जून क्वार्टर में ये था दोस्तों दो सौ उनहत्तर का, ठीक है। सितंबर 2020 में था दोस्तों ये दो हज़ार दो सौ छिहत्तर का, ठीक है। अगर देखा जाए तो जो रिटेल बैंकिंग है उनका परफॉर्मेंस तो अच्छा देखने को हमें मिल ही रहा है। और उसके बाद अगर देखें तो पहले बीच में गिरावट आई थी, लेकिन अभी फिर से एक बार रिकवरी होते देखने को मिल रही है। तो हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट है ये देखने को मिल रहा है। अगर हम देखें नंबर्स तो अच्छे शो किए दोस्तों, लेकिन सालाना तौर पर निराश किया है, यह हमारे लिए थोड़ा अच्छा नहीं है। क्योंकि दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ तो बैंक का जो परफॉर्मेंस है से फर्स्ट वेब से लेके सेकेंड वेब तक काफ़ी अच्छा देखने को हमें मिला था। अगर मैं बात करता हूँ फर्स्ट वेब की, फर्स्ट वेब में कंडीशन काफ़ी बिगड़ी थी, सेकंड में उससे ज़्यादा बिगड़ी थी, लेकिन धंधा भी उतना चला था, लेकिन फर्स्ट में तो कम धंधा चला था। खैर अब वो देखेंगे कि किस प्रकार से मंडे को परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए दोस्तों आप इस पर फोकस करिए, ठीक है, क्योंकि दोस्तों देश दुनिया के number one banking company banking bank है, ठीक है, आप बोल सकते हो। क्यों? क्योंकि नाम चलता है HDFC bank. और इससे रिलेटेड और भी कुछ पूछना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। नंबर थे, नंबर आप लोगों को हमने शो कर दिए। तो ये था वीडियो दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया, ठीक है, और नंबर किस प्रकार से आपको देखने को मिले आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो thank you दोस्तों।